Hello boys and girls, ladies and gentleman, कैसे हैं आप लोग? So this side is Harry और आज मैं आप लोग के सामने लाया हूँ वोकैबुलरी का एक बहुत अच्छा पिटारा जिसमें हम बहुत सारे वर्ड सीखने वाले हैं। तो चलिए फिर बिना समय को गंवाए हुए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। आइए। सो गाइज, ये जो हमारा वोकैबुलरी का सेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, एग्जाम में काफी आता है, बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। तो आज इसका पहला पार्ट आपके सामने डिस्कस हो रहा है जिसका नाम है सिनोनिम्स। तो सिनोनिम्स के बारे में आज आपको मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा, किस तरह से उसको याद किया जा सकता है और किस तरह से उसको एग्जीक्यूट किया जा सकता है। जी हाँ गाइस, दो चीजें ध्यान रखना, एक तो वर्ड को किस तरह से याद किया जाना चाहिए और उसको किस तरह से एग्जीक्यूशन किया जाना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फिर बिना समय को गंवाए हुए शुरू करते हैं पहला word. The very first word is bewail, ठीक है ना। आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे जो हमारा पहला वर्ड है वो है बेवेल। जैसा मेरा एक नाम है हैरी, वैसे आपका भी नाम होगा, उसी प्रकार से दोस्तों शब्दों के भी नाम होते हैं। ये जो बेवेल वर्ड है इसका नाम क्या है? वर्ब है ये, यानी कि बेवेल की जो आइडेंटिटी है वो वर्ब से है। आप वर्ड मत बोलना, बेवेल एक वर्ब है जिसका मतलब होता है शोक मनाना, ठीक है। कुछ लोग नहीं होते जो शोक मनाते हैं, जैसे कुछ लोग फेलियर पे शोक मनाते हैं, कोई अगर मर जाता है तो शोक मनाते हैं, उसको बेवेल बोलते हैं। इसके कई सारे सिनोनिम्स हैं जैसे बिमॉन, डिप्लोर, लेमेंट और मॉर्न, ठीक है, ये इसके सिनोनिम्स हैं, यानी इन चारों का भी वही मतलब है जो बेवेल का मतलब है। अच्छा, इसको किस तरह से याद किया जा सकता है सर? देखिए, अब मैं इसकी आपको एक शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं। ये है वेल, ठीक है ना, और ये चार लोगों ने इनका बहुत पालन पोषण किया था इस वेल का, लेकिन अब ये वेल मर गई, तो अब ये बिना वेल के रह गए, बिना वेल के, बिना वेल, यानी अब इनकी वेल मर गई है, तो अब ये लोग शोक मना रहे हैं। अगर आप किसी भी वर्ड को एक स्टोरी से जोड़ दोगे ना तो वो वर्ड लंबे समय तक याद रहेगा, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर जब मैं बोलता हूं तो प्राइम मिनिस्टर की स्पेलिंग याद नहीं आती, प्राइम मिनिस्टर का इमेज याद आता है, राइट। उसी प्रकार से अगर बेवेल को मैं दो हिस्सों में तोड़ दूंगा कि बिना वेल के ये लोग शोक मना रहे हैं कि उनकी वेल मर गई है, लेमेंट हो रहे हैं, बिमोन कर रहे हैं, ठीक है ना। इस तरह से हम इसको याद कर सकते हैं। आ, मौन को किस तरह से याद किया जा सकता है? मॉर्निंग में। कुछ लोग नहीं होते जो सुबह उठते उठते शोक मनाते हैं, उनकी लाइफ में सब कुछ बेकार चल रहा है, जॉब नहीं लग रही, पैसा नहीं हो रहा, और सुबह सुबह उठते ही वो लोग शोक मनाने लगते हैं। तो उसको हम इस तरह से रिलेट कर सकते हैं। बिना मन के वो शोक मना रहा है, यानी उसका मन नहीं कर रहा भी और वो शोक मना रहा है। तो बिमोन को पढ़ना बिना मन के, ये शॉर्ट ट्रिक्स हैं, पर ये इनको पढ़ने से आपको कम से कम छह से आठ महीने तक ये वर्ड दिमाग में याद रहेंगे, क्योंकि मैं भी आज चार साल बाद भी इन वर्ड्स को मेरे दिमाग में हैं। क्यों है? क्योंकि मैंने उसको एक स्टोरी से जोड़ दिया है। तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको भी मैं वही सिखा सकूं जो मैंने सीखा है। ओके, जब तक उस शब्द को एग्जीक्यूशन नहीं होगा तब तक वो शब्द डेड माना जाएगा। यानी मैंने दो चीजों पर फोकस किया, एक तो वर्ड का मतलब और उसका एग्जीक्यूशन। अब एग्जीक्यूशन भी देख लेते हैं। बिवेल्ड वर्ब की सेकंड फॉर्म है तो उसको वर्ब की तरह ही यूज किया जा रहा है। देखो, Rani bewailed a lot after losing her first job. Rani ने शोक बनाया जब उसकी पहली जॉब उससे छिन गई तो उसने बहुत बेवेल किया। बेवेल किया यानी शोक बनाया। आपको भी पता है कि first job is very important, very special I guess, right? Okay, तो रानी ने शोक बनाया अपनी पहली जॉब को लूज करने के बाद में। तो हमने वर्ड का मतलब भी देख लिया और उसका एग्जीक्यूशन भी देख लिया, राइट? बढ़ते हैं सेकंड वर्ड की तरफ। <clears throat> Second word is sordid. Sordid की ग्रामर प्रोफाइल होती है एडजेक्टिव, जिसका मतलब होता है घिनौना, गंदा, dirty, filthy, muddy, okay, grubby, dingy, stained. जब पैंट शर्ट में दाग लग जाते हैं तो उसको स्टेन बोलते हैं ना, तो उसी से वर्ड स्टेन बना हुआ है, राइट? कैसे याद होगा? सर्दी में सॉर्डिड को रिलेट करना, रिलेट करना, ये मत बोलना कि हैरी सर ने पढ़ाया है सॉर्डिड का मतलब सर्दी होता है, ठीक है, ऐसा नहीं करना है। सॉर्डिड को सर्दी से रिलेट करना है बस, कि सर्दी में रूमाल कैसा हो जाता है, सही से बताना। <laughs> सर्दी में रूमाल गंदा हो जाता है, डर्टी हो जाता है, डिंगी हो जाता है, नेस्टी हो जाता है, मडी हो जाता है, फिल्दी हो जाता है, ठीक है। तो इसको इस तरह से रिलेट कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। अच्छा, अब कैसे उसको एग्जीक्यूट करना है सर? देखो, द मिनिस्टर बिवेल्ड, दोबारा आ गया आपके सामने बिवेल्ड। वर्ड को याद करने की फॉर्मेलिटी नहीं करनी, उनको ज्यादा से ज्यादा यूज भी करते रहना है, ठीक है। मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप लोग डेली लाइफ में इन शब्दों का यूज करें। अगर ऑफिस में है तो ऑफिस में यूज करें, अगर मीटिंग में है तो मीटिंग में यूज करें, अगर जनरल आप अपने दोस्तों से बात कर रहे हैं तो वैसे यूज करें। लेकिन वर्ड को अगर यूज नहीं करोगे तो वो स्टेल हो जाएंगे, सड़ जाएंगे, ठीक है। तो minister bewailed to have visited a sordid place, यानी मिनिस्टर एक बहुत गंदी जगह गया था, सॉर्डिड प्लेस यानी बहुत ही गंदी, जहां पर, अम, साफ सफाई नहीं थी, और वो वहां जाकर बिवेल्ड हुआ। थोड़ा सा उसने, अम, you know सोचा कि यार यहां मुझे नहीं जाना चाहिए था, ये अच्छी प्लेस नहीं थी, तो वहां पे थोड़ा शोक बनाया उसने। तो इस वर्ड को याद करने पर मैंने एक सेंटेंस से जोड़ दिया जिसमें ये दो वर्ड रिपीट हो गए। The minister bewailed to have visited a sordid place. वो मिनिस्टर ने शोक बनाया कि मैं एक गंदी जगह, डर्टी प्लेस पर गया था, ठीक है, याद हो जाएगा। बढ़ते हैं वर्ड नंबर थर्ड की तरफ। Word number third is environ. Environ grammar की प्रोफाइल में एक वर्ब होती है जिसका मतलब होता है घेर लेना। इसके कई सारे सिनोनिम्स हैं जैसे एनसर्कल, एनवेलप, रैप और स्वाइट, ठीक है। कैसे याद होगा? ये कौन है? ये लोग सोल्जर्स हैं, तो कैसे याद करेंगे? इन सोल्जर्स ने, इन्होंने वायर से बॉर्डर को घेर लिया है। एनवायरन को दो हिस्सों में ब्रेक कर दो, बाइफर्केट कर दो कि इन्होंने बॉर्डर को वायर से घेर लिया है। एनवायरन, इन्होंने वायर से घेर लिया है, याद हो गया।
लेकिन एग्जीक्यूशन भी जरूरी है। पढ़ते हैं, the border has been environ, border को घेर लिया गया है। अब ये तो हिरेन सर आपको बता पाएंगे, मैं तो हैरी हूं, हिरेन सर आपको बता पाएंगे कि ये पैसिव वॉइस में है। सॉरी हिरेन सर, मुझे आपकी बात नहीं बोलनी थी, पर वहां आप सीखेंगे किस तरह से पैसिव वॉइस बनते हैं, किस तरह से वर्ड को ग्रामर में फिट किया जाता है। Okay, so the border has been environed by a soldiers, soldiers के द्वारा बॉर्डर को एनवायरन किया गया, घेर लिया गया। जैसे यहां देखो घेर रहे हैं, to deal with any sordid practice, दोबारा आ गया सॉर्डिड, गंदी प्रैक्टिस एनिमी द्वारा। गंदी प्रैक्टिस, सॉर्डिड प्रैक्टिस मतलब क्या होता है कि जंग जीतने के लिए दुश्मन किसी भी हद तक चला जाता है और कुछ भी षड्यंत्र रचता है, उस षड्यंत्र को कहते हैं डर्टी और सॉर्डिड प्रैक्टिस। ठीक है ना, आपने सुना होगा डर्टी पॉलिटिक्स, वो सॉर्डिड पॉलिटिक्स भी बोल सकते हैं। ठीक है, तो इस सेंटेंस को पढ़ते समय आपको दो वर्ड सामने आए, you came across two words, environ और सॉर्डिड, और आपने देखा किस तरह से उसको ग्रामर को ध्यान में रखते हुए सेंटेंस में फिट किया गया। ठीक है, चलो बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। Word number fourth is confound. Confound का ग्रामर प्रोफाइल होता है दोस्तों वर्ब, इसको वर्ब कहते हैं। गो वेंट गॉन वर्ब होती है ना, वैसे ही कंफाउंड एक वर्ब होती है जिसकी सेकंड फॉर्म कंफाउंडेड और थर्ड फॉर्म भी कंफाउंडेड होती है, रेगुलर वर्ब होती है, जिसका मतलब होता है उलझाना, ठीक है ना, कंफ्यूज करना। अब ये तो वर्ड आपने डेली लाइफ में सुना ही होगा, कंफ्यूज, मुझे कंफ्यूज मत करो, या वो कंफ्यूज हो गया, राइट। लेकिन कंफाउंड वर्ड ये एक अच्छा वर्ड है। पजल, ये वर्ड भी सुना होगा, यार मेरा माइंड पजल हो गया है, मैं इस क्वेश्चन को समझ नहीं पा रहा हूं, मेरा माइंड पजल हो गया है, पजल हो गया यानी कंफ्यूज हो गया है। एंटेंगल भी बोल सकते हैं। कैसे याद होगा? एक छोटी सी स्टोरी है, इन दोनों को मैंने एक टास्क दिया कि आपको जंगल में छुपी हुई गोल्ड की प्लेट, आ, फाइंड आउट करनी है। अब ये दोनों कंफ्यूज हैं, कौन फाउंड करेगा, कौन, कौन फाउंड, तो कंफाउंड का की बन गया, कौन फाउंड करेगा, ये लोग उलझ गए हैं, कंफ्यूज हो गए हैं। तो कंफाउंड को दो हिस्सों में तोड़ दो, कौन फाउंड करेगा, ये लोग उलझ गए हैं, कंफ्यूज हो गए हैं। ठीक है, अब देखते हैं उनका किस तरह से ग्रामर में एग्जीक्यूशन करना है। विदाउट इंस्ट्रक्शंस, इंस्ट्रक्शंस के बिना, this unusual game, unusual game यानी कि ऐसा गेम जो अक्सर खेला नहीं जाता है, this unusual game will confound. अब जिस गेम के बारे में हमें इंस्ट्रक्शंस नहीं मालूम है कि इसको किस तरह से खेलते हैं, वो जो गेम है हमें कंफाउंड कर देगा। कंफाउंड यानी हमें उलझा देगा। एंड एनवायरन, दोबारा आ गया एनवायरन, एक ही सेंटेंस में दो हैवी वर्ड आ गए, कंफाउंड और एनवायरन। तो ये जो गेम है हमें जब तक इसका इंस्ट्रक्शन नहीं पता होंगे, या अनयूजुअल गेम हमें जो है कंफाउंड करेगा और हमें घेर लेगा with lots of tons of confusion. ठीक है, and confound and environ with tons of confusion, याद हो रहा है ना? ओके, <laughs> तो confound and environ with tons of confusion, तो दो वर्ड याद हो गए हमें। एनवायरन को कैसे याद किया था?
इन्होंने वायर से घेर लिया है, शाबाश। बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। वर्ड नंबर फिफ्थ है हमारा equanimity. Equanimity part of speech में नाउन होती है, जिसका मतलब होता है संतुलन, समभाव, कोई ऊंच नीच नहीं, कोई अमीर और गरीब नहीं, केवल संतुलन। कुछ लोग लाइफ में ऐसे होते हैं ना जो हर कंडीशन में सेम रहते हैं, ना दुख में ज्यादा दुखी होते हैं और ना सुख में ज्यादा एटीट्यूड आ जाता है उनको। ऐसे लोग स्टोइक कहे जाते हैं। स्टोइक, स्टोइक यानी सुख दुख में एक जैसा रहने वाला व्यक्ति को स्टोइक कहते हैं। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। ओके, तो कैसे याद करेंगे इसको? इक्विनिमिटी, इक्विनिमिटी में अमिटी आ रहा है, अमिटी, और आपको पता है अमिटी एक यूनिवर्सिटी है, तो अमिटी यूनिवर्सिटी के जो टीचर्स हैं वो सबके लिए इक्वल रहते हैं, इक्वल एनिमिटी, ठीक है ना। ये व्यक्ति देखो, ये व्यक्ति अपनी पत्नी से परेशान होने के कारण <laughs> नहीं नहीं ऐसे ही बोल रहा हूं, ये व्यक्ति जो है परेशान होने के कारण आ, पर्वत पर चला गया और शांति लेने के लिए ये पर्वत पर जाकर इसने ध्यान व्यान लगाया, तो बाद में इसको संतुलन मिल गया, लाइफ में बैलेंस हो गया ये लाइफ में, ठीक है। कूल, कामनेस, कूल और कामनेस तो आपने डेली लाइफ में भी सुने होंगे, एप्लीकेशन में भी यूज करते होंगे, ठीक है ना। आज से याद करना ट्रैंक्विलिटी और सेरेनिटी। अब कैसे याद कर सकते हैं इसको, देखो ट्रैंक्विलिटी को ऐसे रिलेट करना, ट्रेन का कुली लिखा हुआ है कि ट्रेन का कुली पूरे दिन भर काम करने के बावजूद भी शांत रहता है, संतुलन रहता है। याद कर लो ना, क्या दिक्कत है, ठीक है। सेरेनिटी, सायरन बजते ही, सेरेनिटी को कैसे याद करना है, सायरन बजते ही कंपनी में सब लोग शांत हो गए, ठीक है। तो सेरेनिटी को रिलेट सुन लो, सर ने ये नहीं बताया, हैरी सर ने ये नहीं बताया कि ट्रैंक्विलिटी का मतलब ट्रेन का कुली होता है। और एग्जाम में इस तरह के ऑप्शन देखने लगो कि ट्रेन का कुली, बस का कुली, प्लेटफॉर्म का कुली, ऐसे ऑप्शन देखने लगो, ठीक है, डोंट डू दैट. तो ट्रैंक्विलिटी का सर ने केवल एक ट्रिक बताई है, उसको आप याद कर लो ना। चलो किस तरह से रिलेट कर सकते हैं सर उसे। During the horrible storm, horrible storm यानी बहुत तूफान आया था, और the scene was sordid, sordid दोबारा आ गया। वो जो सीन था बहुत गंदा था क्योंकि तूफान आया था, घर बार सब उजड़ गए थे। But we maintain our equanimity, ठीक है ना। तूफान आने के कारण सीन बहुत ही डरावना था, बहुत ही गंदा था, लेकिन हम लोगों ने अपनी इक्विनिमिटी को मेंटेन किया, संतुलन को बनाए रखा, ठीक है ना। कब तक याद करते हो, we maintain our calmness. Calmness word daily life में यूज किया जाने वाला वर्ड है, लेकिन तोड़ो उसे इस वर्ड से, इक्विनिमिटी से, ठीक है। बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। Word number six is vernacular. Vernacular की ग्रामर प्रोफाइल नाउन होती है, जिसका मतलब होता है मातृभाषा। आपने मोदी जी की स्पीच सुना होगा, उसमें उन्होंने कहा था कि vocal for local, right, vocal for local. इसका मतलब क्या था? इसका मतलब यह था कि आपको अपने देश में बनी हुई चीजों को सपोर्ट करना है और विदेश में जैसे चाइना की चीजों को अपोज करना है और विदेश से जो चीज आ रही है उनको आपको कम यूज करना है ताकि हमारे देश की जो चीजें हैं उनको ज्यादा वैल्यू मिले और आप लोग उसको यूज करें। तो इसका मतलब होता है नेशनल, लोकल, मदर टंग, ठीक है ना। अब कैसे याद करेंगे, थोड़ा फनी है, ठीक है ना। ये मोदी जी आए टेलीविजन पर और उन्होंने कहा मित्रों, ठीक है मित्रों, घर की चीजों को प्रयोग करना, लोकल चीजों को प्रयोग करना, वरना मैं, वरना, वरना मैं कूलर भी, वरना मैं कूलर आपको लोकल ही दूंगा, यानी कि आपको कूलर भी विदेश का नहीं मिलेगा, आपको कूलर भी विदेशी कंपनी का नहीं मिलेगा, वरना मैं कूलर भी आपको आ, इंडियन कंपनी का ही दूंगा, ठीक है ना। आप एसी जो है हमारे यहाँ का इंडिया का यूज करो, इंडिया की कंपनी का यूज करो, वरना मैं कूलर भी आपको नहीं लेने दूंगा, कूलर भी आपको मातृभाषा यानी नेशनल और लोकल लेना पड़ेगा, ठीक है। कैसे एग्जीक्यूट कर सकते हैं? मोदी जी स्ट्रेस, स्ट्रेस यानी जोर देना, Modi ji stress vernacular in his speech, उन्होंने अपनी स्पीच में, भाषण में वर्नाकुलर पे फोकस किया, यानी लोकलिटी पे ज्यादा फोकस किया, to the nation to have a proper equanimity. दोबारा आ गया ये इक्विनिटी मतलब संतुलन, बैलेंस। उन्होंने इस चीज पर फोकस किया कि भैया नेशनल जो चीजें हैं, नेशनल यानी इंडिया में बनाई गई जो चीजें हैं उन पर फोकस ज्यादा किया ताकि लोगों की लाइफ में इक्विनिटी और संतुलन आ पाए, ठीक है। बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। Word number seventh is meed. Meed का ग्रामर प्रोफाइल नाउन होती है, जिसका मतलब होता है पुरस्कार, अवार्ड। कौन कौन से वर्ड हो सकते हैं? Compensation, sorry compensation, award, reward और प्राइज। क्या डिफरेंस होता है अवार्ड और रिवॉर्ड में? देखो, अवार्ड एक ट्रॉफी होती है, राइट, और रिवॉर्ड क्या होता है? किसी के बदले अगर कोई आपके लिए कुछ काम करे और खुश होकर आपने उसके लिए कुछ किया, उसको रिवॉर्ड बोलेंगे, ठीक है। मैंने अपने घर पे अगर पेंट करवाया, उसके पेंट से मैं खुश हो गया, उसके काम से मैं खुश हो गया, तो जो उसकी वेजेस है वो तो मैं दूंगा ही दूंगा, इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा पैसे भी अगर मैं दे देता हूं वो रिवॉर्ड कहे जाएंगे, ठीक है ना। एक्स्ट्रा पॉइंट जो होते हैं वो रिवॉर्ड कहे जाते हैं, ठीक है। कैसे याद करेंगे? मीड को रिलेट करना उम्मीद से, उम्मीद, उम्मीद, मीद, मीद, उम्मीद, इस तरह से you know similar sound हो रहा है ना, तो मुझे पुरस्कार मिलने की उम्मीद है, ठीक है। इस तरह से इसको रिलेट कर लेना, मुझे पुरस्कार मिलने की उम्मीद है। ओके, एक बार अप्लाई करके देख लेते हैं। After bewailing on his work, bewailing यानी पहला वर्ड पढ़ाया था, बिना वेल के वो लोग शोक मना रहे हैं, तो एक व्यक्ति ने अपने काम पर शोक मनाया। The handyman is owed a meed, उस हैंडीमैन को जिसने वो, वो मतलब वर्कर्स था उसको अवार्ड देना है और अवार्ड दिया जाना है by the agency to spread equanimity. इस सेंटेंस में तीन वर्ड आए, बेवेलिंग, और इक्विनिटी, ठीक है। और एक वर्ड और आया मीड, ये तीन वर्ड आ गए। इन तीनों वर्ड्स में बेवेलिंग यानी शोक मनाना, मीड यानी अवार्ड और इक्विनिटी यानी संतुलन, यानी कि वो व्यक्ति अपने काम को लेकर थोड़ा सा शोक मना रहा था, इस बात को ध्यान में रखते हुए उस वर्कर को अवार्ड दिया जाना है ताकि उसकी समाज में एक समानता बनी रहे, संतुलन बना रहे कि हम ऊंच नीच में कोई फर्क नहीं रखते, ठीक है। बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। Word number eight is odious. Odious की ग्रामर प्रोफाइल एडजेक्टिव होती है जिसका मतलब होता है घृणित, हेटफुल हिंदी में, ठीक है, रिपल्सिव, हेटफुल, रिवॉल्टिंग, ठीक है ना, ये सारे वर्ड हैं। अच्छा एक बात है, रिपल्सिव को कैसे याद करो? मैंने अपने पापा को दोबारा से पल्सर बाइक दे दी और पापा थोड़े से हेटफुल हो गए। रिपल्सर, रिपल्सिव को ऐसे तोड़ दो, रिपल्सर, ठीक है ना। मैंने अपने फा, फा, फादर को रिपल्स दोबारा रिपल्सर बाइक दे दी गिफ्ट के तौर पे और वो नाराज हो गए, हेटफुल हो गए, ठीक है। याद कर लेना, ट्रिक है बस। अब ओडियस को कैसे याद किया जा सकता है? मेरे दोस्त ने मुझसे मेरी ऑडी मांगी, ठीक है। अब मेरे पास ऑडी है या नहीं है मैं उसकी बात नहीं कर रहा, पर मान लो अगर मेरे पास ऑडी है तो मेरे दोस्त ने मुझसे ऑडी मांगी कि भाई मुझे है ना चार घंटे के लिए ऑडी दे दे। अब क्यों मांगी होगी वो सोच लो, <laughs> ठीक है, लेकिन मांगी अगर, तो मैंने बोला ठीक है भाई, ठीक है ना, ऑडी ले लो, <clears throat> लेकिन चार घंटे बाद मुझे दे देना, ठीक है। उसने मुझसे ऑडी ली, बाद में जब ऑडी लेकर आया तो कंडीशन कुछ ऐसी थी। अब जब ऐसी कंडीशन में मुझे अपनी चार घंटे बाद मुझे ऑडी मिलेगी तो मैं थोड़ा हेटफुल तो रहूंगा ना, तो याद हो जाएगा ये पांच पहिए याद है ना, <laughs> ये ऑडी के होते हैं, ठीक है ना, पांच होते हैं या फिर चार होते हैं, I don't know, I don't have Audi right now, ठीक है ना, ओके। तो आ, उस व्यक्ति ने मुझे ऑडी इस कंडीशन में दी, मैं थोड़ा हेटफुल हो गया, थोड़ा रिपल्सिव हो गया और थोड़ा रिवॉल्टिंग हो गया, ठीक है ना। चलो इसको इस तरह से याद कर लेना कि कैसे एग्जीक्यूट करेंगे। द एथलीट गॉट अरेस्टेड, उस एथलीट को अरेस्ट किया गया for participating in the odious sport. Odious sport यानी कि क्या होता है कि you know कुछ ऐसे स्पोर्ट्स होते हैं जहां जानवरों को लड़वाने के लिए शर्त लगाई जाती है, उसको हम लोग ऑडियस स्पोर्ट कहते हैं, ऑफ डॉग फाइटिंग, ठीक है ना। तो जानवरों को लड़वाने में वो शर्त लगा रहा था, इसलिए उसको एथलीट को अरेस्ट कर लिया गया in the odious sport. Odious यहाँ सर स्पोर्ट्स यहाँ नाउन हो गई और नाउन की विशेषता एडजेक्टिव बदलाता है, ठीक है ना। इसको ज्यादा डिटेल में पढ़ा पाएंगे हिरेन सर, वो ग्रामर को उन आ, पर पकड़ ऑब्वियसली बात है बहुत अच्छी है, लेकिन अभी मैं केवल आपको उस वर्ड को किस तरह से ग्रामर और वोकैब में एग्जीक्यूट करना है वो थोड़ा बहुत बता रहा हूं, ठीक है। चलो अगला वर्ड है हमारा डाउन ट्रोडन, डाउन ट्रोडन ग्रामर की प्रोफाइल में एडजेक्टिव होता है जिसका मतलब होता है सताया हुआ, कुचले हुए, ठीक है ना। अंडरफुट, एक्सप्लॉइटेड, ठीक है, इसको हम इन वर्ड्स को बोल सकते हैं। कुछ लोग नहीं होते जो उन पर बहुत अत्याचार होता है, वो डाउन ट्रोडन लोग होते हैं, डाउन ट्रोडन पीपल होते हैं। बाहुबली पिक्चर तो देखी होगी, उसमें जो महिष्मती के जो लोग होते हैं, भल्लादेव, वहां पर उन लोग, वो जो लोग होते हैं वो उसकी प्रजा जो होती है वो सताई हुई होती है, वो कुचली हुई होती है, उनको डाउन ट्रोडन कहते हैं, ठीक है ना। डाउन ट्रोडन कैसे याद करेंगे? डाउन ट्रोडन, ठीक है ना। ट्रॉ बना ट्राई, ट्राई यानी तीन, डन बना दिन और डाउन बना नीचे। तो तीन दिनों से हमें बहुत ही एक्सप्लॉइटेशन किया जा रहा है हमारे साथ में, हमें अंडर फुट की तरह कंसीडर किया जा रहा है, ठीक है। वर्ड नंबर नाइन्थ हो गया, his downtrodden life has confounded us. उसकी जो डाउनट्रोडन लाइफ है उसने हमें कंफ्यूज कर दिया। कंफाउंडेड वर्ड आ गया। वर्ड याद करते जाना है लेकिन भूलते नहीं जाना है, इसलिए मैं पहले वर्ड को भी साथ साथ में लेकर चल रहा हूं और अभी नेक्स्ट वाले वर्ड्स और जो अभी चल रहे हैं उन वर्ड्स को भी लेकर साथ में चल रहे हैं, ठीक है ना। His downtrodden life has confounded us, उसकी जो एक्सप्लॉइटेड लाइफ थी उसने हमें कंफ्यूज करके रख दिया कि आज ये इस कंडीशन में कैसे आ पाया है, ठीक है। और वर्ड नंबर टेंथ है हमारा इंपरेटिव। ये एडजेक्टिव होता है जिसका मतलब होता है अनिवार्य, इंडिस्पेंसिबल, एसेंशियल, अर्जेंट और मैंडेटरी, ठीक है ना। इंपरेटिव हाल याद हो जाएगा। आईएमपी शॉर्ट फॉर्म किसका होता है? इंपॉर्टेंट का। IMP important, IMP stands for important, ठीक है ना। आज के समय में जहां पर कोरोना वायरस अपने एकदम चरम सीमा पर है, वहां पर मास्क लगाना इंपरेटिव है, आध घंटे में और रेगुलरली हैंड वॉश करना इंपरेटिव है, सोशल डिस्टेंसिंग करना इंपरेटिव है। इंपरेटिव यानी अनिवार्य, जरूरी हो गया है, ठीक है ना। तो ये याद हो जाएगा आईएमपी वर्ड से। It is imperative that couples should communicate in order to knowing the root of the conflict. अगर जोड़े को, पति पत्नी को अगर कंफ्लिक्ट यानी कि लड़ाई झगड़े की अगर जड़ तक जाना है तो उनको ये समझना जरूरी है कि भैया क्यों उनके बीच में इस मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है, ठीक है। चलो गाइस, तो I hope कि आपको ये पूरे वर्ड याद हुए हैं और इन वर्ड को एक जल्दी से क्विक रिवीजन कर लेते हैं। ये मैंने एक इमेज बताई है और इस इमेज का जो वर्ड मैंने आपको पढ़ाया था उसका पहला लेटर आपके सामने शेयर किया हुआ है। जल्दी बताइए, ये वेल थी, कौन सा वर्ड था ये? बी से शुरू होता है, जल्दी जल्दी यार आपकी आवाज आएगी नहीं, ठीक है ना। बेवेल, बेवेल, ठीक है ना। बिना वेल के ये लोग शोक मना रहे हैं, तो बेवेल का मतलब क्या था? शोक मनाना, ठीक है। अगला, ये एक इमेज मैंने दिखाई थी, उसमें इस व्यक्ति ने रूमाल लिया था, इस रूमाल की हालत कैसी थी? एस से शुरू होता है word, sordid, very good, sordid. Sordid का मतलब होता है घिनौना, डर्टी, चीप, ठीक है। ये जो मोदी जी आए थे उन्होंने बोला था कि मित्रों, कौन सा वर्ड था वो? वी से शुरू होता है, Vernacular, very good, vernacular. Vernacular मतलब होता है लोकल, नेशनल, ठीक है। ओके, एक और वर्ड पढ़ाया था मैंने अपने दोस्त को, ऑडी दी थी, ओ से शुरू हुआ था, कौन सा वर्ड था बोलो? ऑडियस, वेरी गुड, ओ से शुरू हो रहा है। ऑडियस का मतलब था घिनौना और हेटफुल, सॉरी हेटफुल, ठीक है ना। अच्छा, ये बाहुबली की पिक्चर दिखाई थी, डी से शुरू हो रहा था वर्ड, कौन सा वर्ड था? डाउन ट्रोडन, डाउन ट्रोडन, ठीक है ना। ओके, ऐसे ही ये वर्ड जरा ले लो। ये दो कपल्स को मैंने एक टास्क दिया था और उस टास्क को मैंने बोला था कि आपको एक चीज फाउंड करनी है। कौन सा वर्ड था? सी से शुरू हो रहा है, कंफाउंड, कंफाउंड, ठीक है ना। तो चलो फिर आज हमने इतने सारे वर्ड्स देखे, उन वर्ड्स के मतलब देखे, उन वर्ड्स को ग्रामर में कैसे फिट करना है वो देखा, ठीक है। तो गाइज आई होप कि आपको आज की क्लास अच्छी लगी हो, समझ में आया हो किस तरह से वर्ड को याद करना है वो आपने सीखा हो, ठीक है ना। तो आशा करता हूं कि आप लोग लॉकडाउन का पालन कर रहे होंगे और अपनी हेल्थ का ध्यान रखेंगे, ठीक है। मिलूंगा अब मैं आपको अपने वोकैब की सेशन में अगला जो भी जब भी आएगा, ठीक है। और मैं हैरी अब आप लोगों से विदा लेता हूं ये कहकर कि टेक केयर, और याद रखिए शेयर करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। टेक केयर, जाइए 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 और जल्दी जल्दी आइए। बाय।